चल यार चल उस पार चल दुनिया नहीं यह बबा स्लाव माजी हाई जमील पुतर तेरी शकल को क्या हुआ है मेरा नाम जमील दो नहीं है माजी हाई तो फिर क्या है माजी वसीम ना तो तो अंदर कमरे में ठो इदर क्या कर रहे है पुतर माजी मैं आपका पुतर नहीं हूँ तो फिर तो मुझसे क्यों फ्रैंक होने की कोशिश कर रहा है माजी गोश्ट चाहिए नहीं भई नहीं हमारे घर में तो पहले ही बड़ा गोश्ट है माजी इसलिए तो बोलना गोश्ट चाहिए ओ नहीं भई नहीं चाहिए रखने की जगह ही नहीं है माजी मुझे गोश्ट की जरूरत है पतर तुझे तो गुलु कोश्ट की भी जरूरत है ना माजी गुलु कोश्ट तो नहीं है घर में माजी, गोश्ट दे दें किसको? मुझे! तु गोश्ट मांगने आय था? नहीं, दही लेने दही तो पिछली कली में मिलता है न? गोश्ट की जरूरत हो, तो बताना हा? जरतफो! कौन था मौमू? मौमू नहीं था, वो था वो कौन? वो जो हस्ट अप्डाल में होता है न? डॉक्टर? नी, डॉक्टर जिन का अलाज करते है जिन्नो का डॉक्टर? नी, तो अपने वाला असे से आसे से करके खीचता है न वो तो ये क्या पागलों वाली हरकतें कर रही हो तो? हाँ हाँ हाँ! कोई पागल था मनसूर? महमूद! हाँ कोई महमूद था पागल! अले, कह क्या रहा था? किसे? तुम्हें? मुझे मां जी कह रहा था! अरे, आया क्यूं था? देहीं लेने आया था फिर तो तुमने बना कर दिया होगा क्या? देही चुबहे मैं समझा गोश्ट मांगने वाला था जी गोश्ट से मुझे याद आया कि फ्रिज बेना बहुत सारा गोश्ट पढ़ावा है इस से पहले के खुराब हो जाए आप मल्ले में दे आए फ्रिज जे? निगोश्ट ठीक है तुम बहार निकालो मैं देकर आता हूँ फ्रिज ने नहीं भई गोश्ट जानू? इसके नाना इसे इदी दे कर गये थे? हाँ? क्यो? ऐसे ही पूच रहा था तुम्हें शरम तो नहीं आती ना नबील? इससे जानू? तुमने ना चान्दी को मीठी इदी दी और ना इस इदी पे जानू मैं इसे क्या इदी दूँ? मेरा जोग कुछ भी है इसी का तो है और तुम्हारे पास है क्या? मेरे पास तुम्हारे पापा है जैनू शुट अप नबील खुबसूरत नबील, मुझे लगता था कि बेटी होगी तो तुम कोई काम कर लोगे लेकिन मुझे नहीं पता था कि तुम पूरी जिंदगी घर पे बैठके ख्याली पलाओ बनाओगे तुम मुझे घुसा दिला रही हो खुबसूरत और तुम्हे घुसा आ गया तो तुम कर क्या लोगे हाँ मैं? मैं घुसा धूख दूँगा लाव भई नबील, मैं आ गया महमूद साफ आप गय कहा थे? अरे महले में गोश्ट बांटने क्या था, सारा गोश्ट बांटाया हूँ यार महमूद साफ, हमारी खाल का है? अरे हमारी खाल हमारे जिसम पे है नबील बक्रे की खाल का है? वो बक्रे की जिसम पे होगी जो बक्रा हमने काटा था उसकी खाल का है यहीं कहीं होगी, खाल ने कहा जाना है? खाल किजी को मा दीजगा महमूद साब क्यों? तुमने उसके क्या जूते बनवाने हैं? आपको किसे बता है? मेरा खाल है महमूद साब, हम अपना बिजनस शुरू करते हैं खालों का? लेदर का महमूद साब? एक बकरे की खाल से? अरे, आज एक है, कल सौ होंगी वो खाल क्या बच्चे देगी? कुछ सोचते है महमूद साब नबील, एक काम करते हैं क्या? बहुत से लोग उने खाले अभी अपने पास ही रखी होंगी हाँ महमूद साब, हमारे महले में से जातर बड़े लोग हैं वो तो खालों को हाथ भी नहीं लगाते तो उनके घरों से खाले उठा लेते हैं वो जो हम उनके घरों से उठाएंगे वो खाले होंगी हाँ जी, आच्छा जी बियार महमुसा बाद है टोक्रिया लेकर देर हो जाएगी नबील तुम क्या अब सबजिया पेचोगे तो मैं कितनी दवा काया जानू मुझे टोका मत करो तुम यही चाहती थी ना कि मैं काम करो बस फिर मैं बिजनस के लिए जा रहा हूँ नबील यह लो मैं ले आया टोक्रिया आगे है तुम क्या कच्रा उठाओगी नबील मैं लेदर की इंडस्ट्री लगाँगा क्या अपना ब्रैंड लांच करेंगे बुलबले लेदर कुड्स वेरी गुड इस टोक्री में क्या अलादीन का चराह है अलादीन का चराग तो तुम्हारा शोहर है जैनू नभील, मैं तुम्हें रगड़ूँगा तो तुम्हारे अंदर से जिन निकलेगा मैमौसाब, तुम देखना खुबसूरत, तुम्हारा मिया एक दिन बहुत बड़ा अपनी बनेगा किस दिन? जिस दिन तुम ने इसे खाब से नहीं जगाया आप तुनों जा किदर रहे हैं? माजी, आपका बेटा कमाई के लिए जा रहा है, इसे आशिरवात दे जीता रहा है, पुतर मैं तुम्हारा शोहर हूं गई ओप, चले मैमौसाब, आज बहुत काम कर रहा है चलाएं, चलाएं यह दूनों करने क्यों गए? बेजनेस करने ख़्शो हशे मैमौसाब यह पड़े लोग का मुहला है यहां आवाजे लगा कर नि मांगते तोर कहां ठेला लगा कर मांगे गए अरे महमूसाब, हम बारी बारी सब के घर की बेल बजाएंगे और बाग जाएंगे, है ना, बड़ा मुझा आएगा महमूसाब, हम यहाँ केलने नहीं आए, काम करने आया है यार वो जो हम यहाँ करने आये हैं वो काम है हांची अच्छी अच्छी महमूसभ हम सब के दरवाजे पे जाएंगे और बड़ी तमीज के साथ खाले मांगेगे ठीक है आई आओ कर दोस्के अकिर 100 एंकिर मांगेशिक आपनी खाल हमें आपनी भाल हमें रेह सकते हैं कर अधिर सी एक कोती दया कुट्राख खालेना ए आप तेरी Venam अ बाजी आपके पास खाल होगी? जी हां है अपनी खाल मुझे देते हैं कमीने तुझे पताओ में कितना बटतमेज़ देख दाला है या नभील यह हमारे महले में खाल कोई गाली है क्या? में मौसाओ मेरा ख्याला दिछनरी में चेक करते हैं खाल को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? हाँ चलाओ देखते हैं यह आप दोनों ने ऐसी शकले क्यों बनाई मी है हैकल जैकल ओ माजी हमारे नाम महमूद और नबील है इसलिए ऐसी शकले बनाई मी है हाई तो पतर नाम बदल दो ना ओफ नबील तुम तो काम करने निकले थे कमाने क्या हुआ? हाँ आपकी पहली कमाई पे ना मेरा हक है मुस्तकीम महमूद ने महमूद का नहीं है मेरा हक है लाए निका लें आज आपने जो भी कुछ कमाया है तुम्हे वो चाहिए जो आज मैने कमाया है हाँ जी जैनू तुम्हें मेरी आज की पहली कमाई चाहिए और नहीं तो क्या मैं मुसा बाप बड़े आप शुरू करें यार लाब यार नबेल यार ये खालों वाला आइडिया तो फ्लॉप हो गया है जिंक खालों Drug aspect कोई बाद निमां मैं हो शाब हम अपने पैरों पे खुदब आहां हम अपने पैरों पे कैसे खड़े हो सकते हैं ये एक पैर पर दूसरा पैर रखे या दोनों पैरों पैर रखें वे हम एक खाल से क involर्बार शुरू करें तुम यार थे था यार अब झाल में ह के कार खाने में दे कर दो तीन वालट और एक बड़ा सारा बैग बनवाएंगे और मैं अपने लिए ना ओवर कोट और लॉंग बूट भी बनवाँगा वह पक्रे की खाल है वह डाइनसौर की खाल नहीं है अच्छा हाँ हम यह चीजें बनवाकर मार्केट में अपना नाम है इतमाद का वा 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 यह ठीक है भई चैने फिर आप खाल पर नमक लगाएं मैं कार खाने में बात करता हूँ यह जो खाल पर लगाना है वो नमक है हां जी अच्छा जी क्या बई खाल चाहिए हां यार तुझे कैसे बना चला अबै खाल मुझे चाहिए हम खाले नहीं बेजते अबै लगता है तुने मुझे पहचाना नहीं अर्शत पप्पू नाम है मेरा तू भी पपू है अबै किस तरह बात कर रहा है भे खाल मेरे खाल में इतनी छोटी खाल वो तो मुझे आएगी नहीं उसमें रहूंगा कैसे जो कुर्बानी की खाल मांग रहा हूँ मैं कुर्बानी दो अभी हुई नहीं अबै तो ईत के बात करेगा क्या नहीं नहीं आज कर लेंगे भाई अच्छा ठीक है मैं शाम को आ जाओंगा खाल लेने मेरे इलावा खाल किसी को मद देना सुन ले सुन लिया सुन लिया भाई सुन लिया सुन लिया सुन लिया थीक है मेहमुसाब मेहमुसाब बाहर को आपसे मिलने आया है कोई लड़की होगी अच्छी लड़की अब मजा आएगा था इस बनाने को अब मजा आएगा मेहमुसाब आपको अब मेरा मतलब बुलबाई थीक है मैं सब्सक्राइब को लड़की होगी नहीं जी मैं आया हूँ आप आया हैं? नहीं मैं मामा हूँ किसका? हफीज मामा नाम है मेरा अच्छा कैसे है या? मैं ठीक हूँ कुर्बानी तो की होगी आपने? जी-जी गोश्ट भी बाटा होगा? हाँ जी हमने तो पूरा फ्रिज खाली कर दिया है बहुत अच्छा किया खाल रखी होगी है न? फ्रिज में? घर में मैं वहीं लेने आया घर? नहीं खाल खाल छट पे है सूखने के लिए रखी है शाम तक सूख जाएगी ठीक है तो फिर मैं शाम में आ जाता हूँ खाल तो मैं लेके ही जाऊँ है? मुझे यकीन है के आप खाल किसी और को नहीं देंगे नहीं नहीं आप ही को दे देंगे जीते रहे कौन था मैं मुझे शाब? खाल मांगने आया था वो हाँ मुझे भी मांग रहा था तुमने क्या कहा? मैंने कह दिया कि अभी कुर्बानी ने की शाम को हो अरे लेकिन वो तो कह गया कि वो शाम को आएगा खाल लेने मुझे भी यही बोला था उसने यार कोई बदमाश लग रहा था मुझे अहाँ अब हम क्या करेंगे नभील हमने तो उस खाल से फेक्ट्री डालनी थी अरे मैं हो साब पर खाल दिया ना अब नहीं आएगा कोई और अगर वो शाम में आगया तो तो मैं उसे बोलूगा क्या आपकी खाल उतार ले नभील ओ मैं भोसाब टेंशन न ले यह ले टीवी तो मैंने बद कर दिया अब करते है प्लैनिक अज़ा को गाई है Assalamualaikum Waalaikum Assalam शाम हो गई है आप यह बताने आया है नहीं यह बताने आया था कि टाइम हो गया है काल निका ले है ना जी हम काले नहीं खाते हैं आपकी information गलत है कौन है माजी अज़ा कोई खाल निकल पाने आया है कहां से जी बहाई खाल का बोला था ना मैं आगया हमने आपको कब बोला था आपके बाली सापने बोला था बुलाए उने ओ भाई जा यार माव कर माजी समझाए अपने बेटे को अए अज़ा है मुझे नहीं अपने बेटे को समझाए अच्छा बेटे को समझाए अच्छा बेटे को समझाए अभी आप्यों लगता है नबील हमने दो अलग अलग टोगों से खाल का वादा कर लिया है माप जब फैक बेट में निया मेरी बात रोचुकी इनसे अब बड़े साथ ने खाल का वादा मुझसे किया था तेल ले ने गिया 3 वादा खाल में लेके जाओंगा अचार काम करते हैं ये बाते भाग ले देखें भाई हम लोगों से खलत ही हो गई हमने आप दुनों से वादा कर लिया और खाल हमारे पास यह की है और एक तो बकरेकी हो जाएगी और एक तुम दोनों में से किसी एक की आप दोनों शादी शुदा है ना अची जी भाभी से कहें के चाय लेकर आए और गुर्डे ली भाभी के अरे नहीं नहीं बकरे के मोमो चाय लेकर आओ गुर्दों के साथ बड़ी चल्वी चला रखी है अंकल तुमसे तो खाल भी ठीक ठाक निकलेगी और चल्वी से गी मुझे ड़ा रहे हैं और यह मुझे ड़ा रहे हैं तो मेरे बंदे को क्यों ड़ा रहे हैं देख तुम मुझे बत्तब इसी करने पर मजबूर कर रहा है जा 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 आता हूं तुझे बच्पन से साले चुप कर जाब बहुत हो गया वर्ना वर्ना क्या होए वर्ना मैं तुम जुब कार आए तो जुब सॉरी माजी माजी चाय रख दे और ना गिर जाएगी चोंदी सो रहे हैं दर सॉरी बारी सॉरी मॉमा, मॉमा, मैं बहुने, बहुने से नहीं और कपले नहीं हूँ, नहीं, चाही पीरा हो दी भही, महादी चाही तो में नहीं देती है, यार, नभीन, मैं तो कहता हूँ, इन्हें खाल दो, और निखालो, यह से ही बता है, दूसर को मार देंगे, मैं उसाब, तुमारे बिसनस का क्या होगा, अरे भाड़े क्या बिसनस, हम बजा से जहांके खाल ले आएंगे, तो पैसे को देगा, औरे पैसे, तुम फिकर मत करो, म तूने जो मेरी साइकल तोड़ी थी वो, तो तो उस पर गुड़े को बिढ़ाता था ना, जबके तेरा पक्का वाला दोस मैं था, तूने तो एक लोंडिया के पीछे दोस्ती तोड़ी थी, वही लोंडिया तो तेरी भावी है आजकल, अच्छा, और वो जो गुड़े, व अच्छे कैसे हैं, बड़ा करने मालिक का एहसान है, हावी, क्या है, भाईजी, बात ये है, कि खाल एक है, आप लोगो परापर परापर में तक्सीम कर लें, और नहीं, इसको दे दे मेरा दोस्त है, बजपन कही है, और नहीं, यार, खाल तू लेगा, तेरे बच्छों का सा बखोत तूजे गोली मार दूंगा,운सब क्या करें तो अपनी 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 खाल बचाते हैं, पाघपा Ahora, मेरे यार, चल, उस पर चल, दुनिया महीं है, बबबब,